पीज एलिस का स्पीड है और साउंड का क्वालिटी इसको देखते हैं अंदर से ओपिन करके मैंने जो एसजेक एम सिक्स लिजेंड लिया था उसका फाइनली जो मैंने माइक और किया था एमजन से वो अभी आ चुका है तो चलिए उसको पहले पीक अप करते हैं और देखते हैं कि कैसी क्वालिटी है हमारे नए Ng6 Legend माइक की और हम पुरा टेस्ट करेंगे मोटो व्लॉगिंग करेंगे उसमें और देखेंगे कि उसकी साउण क्वालिटी अच्छी है या नए मोटो व्लॉगिंग के लिए वो सब रिव्यू करेंगे तो बने रही हमारे साथ इस वीडियो में अंतक और अगर आप इस चैल पे नए है तो सब्सक्राइब करके वे लेगन को प्रेस कर लिजे और इस वीडियो को लाइक कर दीजे चलिए देखते हैं प्रोडक्ट को अब अब आप अब आप अब आप अब आप यह आप यह चुका है मेरा पार्सल और अभी हम चलते हैं इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग देखते हैं इसकी क्वालिटी और आज हमारे साथ सपोर्ट में आया हुआ है चंदन से बहुत दिन के बाद क्योंकि अभी यह थोड़ा गायब रहने लगा है बहुत कमी रहता है हमारे वीडियो में तो अभी चलते हैं इसको देखते हैं कि किस तरी क्वालिटी है और यह जो प्रोड़क्ट है यह भी यूट्यूब के ही अर बढ़ी सकते हैं और मैंने इसको 14-1500 के रेंज में लिया है तो चलिए इसकी देखते हैं क्वालिटी कैसी है आप से मोटो ब्लॉगिंग की जो सांद क्वालिटी है वो मेरा इंप्रूब हो जाएगा क्योंकि अब मैंने माइक मंगवा लिया है तो माइक से बहुत ज्यादा आप जाने वाला है तो चलिए देखते हैं इसके अंदर की क्यालिटी कैसी है अलगें तो इसलिए मैंने इसको स्पेसली मंगवाया है जिसे मोटो ब्लॉगिंग क्वालिटी में चार चांद लगने वाई है तो हमारे साथ आप लोग दे रहे हैं इसका पशनकी सो यह रख ब जो प्राइस रहता है ना वह पंदरा सौला सौतरा सौ इसी बीच में रहता है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है एमजन का आप वहीं से खड़ी दना एमजन में अच्छा प्रोड़क्ट देता है तो जैसा कि आप देख सकते हैं यह रहा हमारा नया एस से कैम सिक्स लिजेंड बील भी इंपोर्टेंट है अगर मुझे बाइदेवे कहीं रिटर्न करना पड़े फिर भी काम आ जागना पड़े तो देखो दोस्तों यही रहा माइक 3.5 mm का जो जैक होता है वो इसमें नहीं दिया गया है उसके बजाए बी टाइप का इसमें ओट दिया गया है जिस से दिमाग लगा हुए है यहां पर कंपनी थाकि जिसके वैसे उसका सबको यह माइक लेना पड़ता है एक्षण कैमरा के लिए तो गाइस यह रहा हमारा इस जेकन 6 लिजेंड जो कि आज से कुछ दिन पहले मैंने इसको खड़ीजा था अगर वह वाला वीडियो अगर आपको देखना है तो डिस्क्रिप्शन उसका लिंक है और यह कैमरा का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आमजों करने के लिए इस माइक को लगा करनेट करते हैं इस कैमरे में अब जो रिकॉर्डिंग होगा यह मेरे नए एस जेकन 6 लिजेंड से रिकॉर्ड होगा अभी जो रिकॉर्ड कर रहा हूं मैं एस जेकन 6 लिजेंड से बिडाउट माइक उसको मैं यूज कर रहा हूं और अभी म में स्विच करने वाला हूं मैक अटाज करके अभी जो रिकार्ड हो रहा है वह मेरे नए माइक जो आभी मैं इसको अटाज चुका हूँ और आप देख सकते हैं कि साउंड क्वालिटी किस सरी कि आ रही है पहले वाले वीडियो में और अभी का ये वीडियो में कितना ज़्यादा डिफरेंट हैं वह आप पता कर सकते हैं और अभी इसको मोटो व्लोगिंग भी टेस्ट करूँगा और देखूँगा की मोटो व्लोगिंग में कैसा आता है अलो गाइज वेलकम टू माई चैनल दिस इज नवनीद साम एंड यार मेरे बाइक को क्या हो गया समझ में नहीं आ रहा है सो जी मैं रोड पे हूँ और आप चेक कर सकते हैं कि किस थरीके का इसका भवास आ रहा है किस तरीके का क्वालिटी है और इसका साउंड आप चेक कर सकते हैं कैसा आ रहा है अभी अप्रोच गारी मेरा पीस चैलीश का स्पीड है और साउंड का क्वालिटी अभी विंड गार आइधिंग आ रहा होगा क्योंकि मैंने कुछ इसमें जुगार रही सेट किया है इसमें जुगार लगाने के बाद कुछ इसका जुगार लग सकता है देखते हैं कैसी क्वालिटी है यह तो आप लोगों को पता चली जा होगा यह तो आपको वीडियो पसंद आया होगा प्लीज लाइक शेयर एंड अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें माइक मुझे सही लगेगा परफेक्ट तो मैं इसको रखूंगा यह तो फिर इसको रिटर्न कर दिया जाएगा हेलो 123 एंड अभी का सीन कुछ ऐसा है कि अभी मैं टेस्ट कर रहा हूं अपना माइक और यह फिरा माइक को मैंने हलका सा पीछे रख दिया और ऐसे में आप चेक कर सकते हैं कि किस तरीके का इसका सांड क्वालिटी आ रहा है बस यह दोस्तों